स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 26 अगस्त 2023 है और दिन है शनिवार का। शनिवार का दिन मेष राशि और वृषभ राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा, कैसा रहेगा, काम धंधा, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय, लव एंड रिलेशनशिप और धन की स्थिति, सभी विषयों की चर्चा करेंगे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो आपसे विनम्र अनुरोध है कि प्लीज़ कमेंट में जय श्री राम, जय हनुमान अवश्य ही लिखिए। अब शुरू करते हैं राशिफल। तो मेष राशि वालों के लिए आज का दिन शुभ दिन है। आज का सावन मास की दशमी तिथि है और ज्येष्ठा नक्षत्र है। चंद्रमा चल रहे हैं वृश्चिक राशि में बुध के नक्षत्र में। तो जब भी चंद्रमा बुध के नक्षत्र में आए तो बुध के जो देवता हैं वो है भगवान गणेश। तो भगवान गणेश को नमस्कार करें प्रातः उठ के ही और गणेश जी को दुर्वा चढ़ाएं। गणेश आराधना से अपने दिन की शुरुआत करें। नक्षत्र देवता को प्रसन्न करने से दिन अच्छा बीतता है। वैसे आपके लिए आज का दिन अच्छा है। मेष राशि वालों के लिए आज आपको भाग्य का साथ मिल रहा है और आपके अंदर काफ़ी हिम्मत रहेगी। आज आज आप में इतना साहस रहेगा कि आप हर कार्य करने की क्षमता आप में आ जाएगी और आत्मविश्वास भी आप में ज़बरदस्त रहेगा। तो जितने भी आपके कठिन कार्य हैं, पेंडिंग कार्य हैं, अटके हुए कार्य हैं, जिनको आप टाल रहे थे या जिनको आप समय अभाव के कारण कर नहीं पा रहे थे कि काफ़ी टाइम लगेगा, तो उन कार्यों को आप अंजाम दें। सभी कार्यों को आप एक एक करके पूरा करते हुए चले जाएंगे। बस अपने काम और अपने लक्ष्य के ऊपर ध्यान केंद्रित करें, फोकस रहे, आपके सभी कार्य पूरे होने वाले हैं। तो एक तरह से देखें तो आपको अपने पेंडिंग वर्क को करने के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है। आप लिस्ट बनाइए और सब कार्यों को आज आप संपन्न कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए दिन आज बहुत ही बढ़िया है। व्यापारी लोग प्लानिंग बना के कार्य करेंगे तो वो अपनी पकड़ व्यापार पर काफ़ी अच्छी पकड़ पक-, कर पाएंगे। साथ ही साथ उनकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होएगी। वैसे मेष राशि वालों के लिए आज आर्थिक स्थिति काफ़ी अच्छी है। धन की प्राप्ति या धन कोष में वृद्धि होती हुई आज दिख रही है। धन की दृष्टि से दिन अच्छा है। तो सभी व्यापारी लोग आज अपने प्लानिंग बनाएं और जितनी भी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है सभी का आप इस्तेमाल करें। प्लानिंग बनाएंगे तो आपको समझ में आएगी सभी चीज़ें। आज अपने कॉम्पिटिटर को व्यापार में जो भी हैं उनको आप पछाड़ देंगे और कॉम्पिटिटर्स के ऊपर हावी रहेंगे। कुल मिला के आपका दिन आज अच्छा है। किसी से सहयोग लेना है तो अवश्य सहयोग ले, क्योंकि आपके सभी कार्य आज संपन्न होने वाले हैं। तो अधिक से अधिक कार्यों को संपन्न करने के लिए लोगों का सहयोग लेके आगे बढ़े, आपके बहुत सारे कार्य आज बन जाएंगे। जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। अगर आप किसी कंपटीशन में बैठ रहे हैं, एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आपका परफॉर्मेंस आज अच्छा होएगा। जितनी मेहनत करिए उससे कहीं ज़्यादा आप, आज आपका अच्छा परफॉर्मेंस होएगा। कोई भी आपको, उम, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो वो आज आप उसको समझने का आप प्रयास करिए, स्टडी के ऊपर फोकस करिए। आज आप सभी डाउट्स क्लियर कर लेंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चलेगी।
किसी कंपटीशन में बैठ रहे हैं तो वहाँ भी आपको सफलता मिलेगी। इंटरव्यू में आपका ऑरा ज़बरदस्त रहेगा और इंटरव्यू में आप अधिकारीगण को अवश्य ही प्रसन्न कर पाएंगे और अपने आत्मविश्वास से सभी को प्रभावित भी कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, परंतु जो सामान्य स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी स्टडी के ऊपर फोकस करके रखना चाहिए। नौकरी पेशा वर्ग के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। आज आप अपने वर्क प्लेस पे बहुत सारे कार्य करेंगे और अपने जो भी आपका पेंडिंग फाइल वर्क है वो आप पूरा कीजिए ताकि आपको अधिकारी वर्ग परेशान ना करें। तो इस तरह से आज अपने कार्य को और अपने टेबल को साफ करने का टाइम है। अवश्य अपने कार्य के ऊपर फोकस करिए। हालांकि सैटरडे का दिन है, कई जगह पे आज छुट्टी भी रहती है। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से दिन आज का ठीक है। आप इन्वेस्टमेंट अगर बड़ा कर रहे हैं तो राहु काल का ध्यान रखिए। आज का राहु काल नाइन बज के टेन मिनट से स्टार्ट है वैसे तो, पर आप नौ से लेके साढ़े दस के बीच तक बीच में कोई भी इन्वेस्टमेंट न करें। राहु काल की गणना हर शहर के हिसाब से अलग अलग होती है। आप अपने शहर का राहु काल अपने मोबाइल में देख सकते हैं। आज का अभिजीत मुहूर्त श्रेष्ठ मुहूर्त होता है, जिसमें किसी भी कार्य को संपन्न करने से भविष्य में लाभ भी प्राप्त होता है, साथ ही साथ मान सम्मान भी उस कार्य से मिलता है। तो आज का अभिजीत मुहूर्त है दोपहर के अंदर ग्यारह बज के फिफ्टी एट मिनट पे स्टार्ट होएगा और ट्वेल्व फिफ्टी तक चलेगा। तो इस समय का यूज़ आप कर सकते हैं। यात्रा का योग भी आपके बन रहा है। यात्रा करते समय आप एक चीज़ का ध्यान रखें, आज पश्चिम की दिशा की यात्रा शुभ है, क्योंकि शनिदेव की दिशा पश्चिम में रहती है, तो वेस्ट की दिशा की यात्रा शुभ है। और अगर आप पूर्व में जा रहे हैं तो पूर्व में जाने के लिए पहले आप वेस्ट में चलिए, फिर आप पूर्व में जाइए। दिशा शूल पूर्व में ही लगा हुआ है। लव एंड रिलेशनशिप वालों की बात करें तो वहाँ पे ठीक है दिन। आप आज भविष्य के बारे में सोचेंगे, अपने रिलेशन के भविष्य के बारे में सोचेंगे, वार्तालाप आपकी अच्छी चलेगी। वैवाहिक जीवन वालों की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज आपका वैसे तो सही चलेगा, परंतु किसी अन्य व्यक्ति की बातों का आपके वैवाहिक संबंधों पर असर पड़ेगा और आप में विवाद हो सकता है। तो किसी अन्य दूसरे व्यक्ति, आस पड़ोस वाले या आपके रिश्तेदार या आपके साथ रहने वालों लोगों की बातों को इतना अपने जीवन के अंदर तूल न दें और अपने जो आपके पति पत्नी के सौहार्दपूर्ण संबंध हैं उनको मेंटेन करने का आप प्रयास करें। ठीक है, इस तरह से आपका दिन सही बीत रहा है काफ़ी कुछ चीज़ों के अंदर। शुभ कलर की बात करें तो आज आप हरा कलर पहन सकते हैं। और उपाय की बात करें, उपाय की बात करने से पहले आपसे विनम्र अनुरोध है, आपको चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिए और आप चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
तो आज शनिवार का दिन है, बुध के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं, तो भगवान गणेश की आराधना करें और उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही करें। अगर आप हनुमान चालीसा, हनुमान अष्टक दोनों के पाठ करते हैं तो आपका दिन बहुत ही <clears throat> शुभता के साथ व्यतीत होएगा। पीपल वृक्ष में जल देना भी मेष राशि वालों के कई आर्थिक समस्याओं को सॉल्व करता है, परंतु आज ही दीजिए पीपल वृक्ष में जल। संडे को कभी भी पीपल वृक्ष में जल नहीं देना चाहिए। अगर आपको देना है तो आज आप दे सकते हैं। तो कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके अवश्य बताइए। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि शुक्र प्रधान राशि है और चंद्रमा आपके चल रहे हैं सातवें घर के अंदर। सातवां घर होता है आप अपने लाइफ पार्टनर का, व्यापार का, पैसों का, तो इस तरह से, और बिजनेस पार्टनर का भी यही घर है। तो यहाँ पे चलते हुए चंद्रमा बुध के नक्षत्र में चल रहे हैं। तो बुध का नक्षत्र ज्येष्ठा है, बुध व्यापार का नक्षत्र भी है, तो इसलिए आज अपने दिन की शुरुआत भगवान गणेश से करें। अगर आप व्यापारी हैं तो इस चीज़ का अवश्य ध्यान रखें कि बुध व्यापार के कारक हैं और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं, व्यापार में आपको लाभ प्राप्त करना है तो अवश्य आज अपने दिन की शुरुआत गणेश आराधना से करें। सावन मास चल रहा है, दसवीं तिथि है और ज्येष्ठा नक्षत्र है। कोई भी नया कार्य, शुभ कार्य अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपके लिए दिन ठीक है। किसी भी नए कार्य की शुरुआत हमको राहु काल में नहीं करनी चाहिए। आज का राहु काल नाइन ओ क्लॉक से लेकर टेन थर्टी तक है, इस टाइम से आप बचें। और शुभ समय है इलेवन फिफ्टी एट से लेकर ट्वेल्व फिफ्टी तक। तो इन टाइमों को आप नोट कीजिए, इस समय अपना कार्य कीजिए। हालांकि वृषभ राशि वाले आज काफ़ी बिजी रहने वाले हैं और काम का बोझ इनके ऊपर काफ़ी रहेगा। आज भी इनके ऊपर काम का बोझ रहेगा, कल भी था। काम का दबाव, काम का प्रेशर ये महसूस करेंगे। आपके लिए ये अच्छा रहेगा कि आज आप किसी की सलाह, सहायता लें। अपने कार्यों को संपन्न करने के लिए जितने लोगों की आप सहायता ले सकते हैं ले, ताकि आपके कार्य द्रुत गति से पूरे हो सकें। क्योंकि आज आप स्वयं भी किसी की मदद करने वाले हैं तो आपको भी किसी की मदद चाहिए तो आप अवश्य मदद लीजिए ताकि वर्क प्लेस पे आप अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन कर पाएँ। आप घर में हैं, गृहिणी हैं, घर घर के अंदर रहते हैं, वर्क फ्रॉम होम है, तब भी आपको अपने कार्य के लिए मदद लेनी चाहिए। अब व्यापारी लोगों की बात करें तो व्यापारियों के लिए दिन आज कई तरह के अवसर लेके आ रहा है। आज सभी वृषभ राशि वाले जातकों की आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी क्योंकि धन स्थान बली है। कई अवसर प्राप्त होंगे जिन्हें आप पुरुषार्थ से ग्रैब करेंगे। बहुत ही मेहनत करेंगे। मेहनत करने वाली वैसे भी ये वृषभ राशि होती ही है, तो व्यापारियों के लिए अच्छा है। परंतु एक चीज़ का आप अवश्य ही ध्यान रखें, पूर्व की गलतियाँ आज न दोहराएं।
अधीनस्थ कर्मचारियों का या अपने जो वर्क प्लेस पे जितने भी आपके कर्मचारी हैं उनका आप सहयोग लीजिए। अपने कार्यों को प्लानिंग बना के बना के करिए, बांट दीजिए कार्यों को, कार्य भी पूरे होंगे और आपकी योजना जो है लाभ प्राप्त करने की वो भी सफल होएगी। धन का लाभ आपको होता हुआ दिख रहा है। दिन आपके लिए इस दृष्टि से भी खास है कि काम का जो बोझ होएगा, जो जिम्मेदारियां होएगी, उसको आप अच्छी तरह से कार्यकुशलता से कर पाएंगे। परिवार में अगर आप रहते हैं तो परिवार के लिए आप वृषभ वृषभ राशि वालों के लिए आज भी दिन इस टाइप का है कि वाणी पे संयम रखना बेहद ज़रूरी है। रिश्तों में अपनी वाणी की सौम्यता भरें, रिश्तों में मिठास भरने के लिए वाणी को मधुर रखें ताकि आप परिवार के घर के फ्रंट के ऊपर विजयी घोषित हो। क्योंकि जब तक हम परिवार में हारते रहते हैं हम बाहर भी अपना प्रदर्शन श्रेष्ठ नहीं कर पाते हैं। तो अपने रिश्तों को संभालें, वाणी की जो कटुता है उससे आप दूर करें। लव एंड रिलेशनशिप वालों की बात करें तो वहाँ पे थोड़ा सा छोटी मोटी विवाद या छोटा मोटा तू तू मैं मैं हो सकती है। अपने पार्टनर को कुछ ना कुछ दे और उनका मूड सही रखें ताकि आपका मूड भी सही रहे। देखिए, रिश्तों के अंदर लेना देना तो चलता है, परंतु जब तक आपकी वाणी में मिठास नहीं होगी ना, सारे रिश्ते बेकार हैं, चाहे आप कितना भी पैसा खर्च कर दो। इस चीज़ को आप समझें, परिवार में रहें तो भी समझें और अन्य जगह आप रहें तब भी इस चीज़ को समझें कि वाणी से ही रिश्ते बनते हैं और वाणी से ही बिगड़ते हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपका पार्टनर आपके लिए सहयोगी है। पार्टनर की भावनाओं को समझें, ज़्यादा जजमेंटल न बने और न ही ज़्यादा आप चिंता चिंतन करें। बस अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए, अपनी वाणी की मिठास रिश्तों में बढ़ते हुए आगे बढ़े, दिन आपके लिए सही है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन मध्यम है, थोड़ा सा इनके मन में पढ़ाई का बोझ रह सकता है जिसके कारण ये भटक भी सकते हैं। तो अपने लक्ष्य के प्रति और स्टडी के प्रति कंसंट्रेट रहें, सही रहेगा। कोई व्यापारी लोग हैं तो व्यापारियों को आज कोई बड़ी डील भी साइन हो सकती है। बड़ी डील साइन करते समय राहु काल का ध्यान रखें और श्रेष्ठ समय में उस डील को आप फाइनल करें, आपको आगे भी लाभ मिलेगा। शुभ रंग आज आपके लिए आज काला रंग का चुनाव आप कर सकते हैं। चार का अंक आपके लिए शुभ है। बड़ी डील को साइन करते समय किसी की सलाह लेना है, किसी की सहायता लेना है तो आप अवश्य लें, बिल्कुल भी न घबराएं। फाइनेंस वालों के लिए, बैंकिंग क्षेत्र वालों के लिए आज का दिन बढ़िया बीतने वाला है। बाकी व्यापारियों के लिए आज का दिन बढ़िया है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के हिसाब से आपके वायु विकार हो सकता है, पेट में गैस की प्रॉब्लम हो सकती है या पेट से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए अपने खान पान का नियंत्रण रखें और साथ ही साथ वृषभ राशि वालों को अपने आराम पे भी ध्यान देना चाहिए। अधिक थकान के कारण भी इनका स्वभाव में थोड़ी सी परेशानी आ जाएगी, इसलिए अपने आराम को आप महत्वपूर्ण स्थान दें।
तो ये था वृषभ राशि वालों का राशिफल। अब क्या उपाय करें कि आपके लिए दिन अच्छा बीत जाए। बुध के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं, भगवान गणेश की आराधना तो करनी ही है। उसके बाद आप शनिवार के हिसाब से भगवान हनुमान की आराधना अवश्य करें, हनुमान अष्टक का पाठ करें। और अगर आप भगवान शिव के मंदिर में जाते हैं तो भगवान शिव के मंदिर में जल अर्पित करते हुए बेलपत्र वगैरह, धतूरा वगैरह चढ़ाते हुए भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें और वहीं बैठ के हनुमान मंत्र का भी आप जाप करें। इस टाइप से आप भगवान शिव की और भगवान हनुमान की पूजा करेंगे तो अवश्य ही आपके जीवन में परिवर्तन आएगा सकारात्मक रूप से। एक बार अवश्य ही करके देखें। चैनल पर अगर पहली बार आए तो कमेंट में जय श्री राम लिखिए और अच्छा लगे चैनल तो आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अन्य एक न एक व्यक्ति को और सपोर्ट कीजिए प्लीज़ चैनल को। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे इसी शुभकामना के साथ। धन्यवाद।